तो गभी इसमें आपका सौगत है तो सुजलोन एनलजी के तरफ से काफी बड़े और अच्छे अप्डिस निकल के आ रहे हैं जो CFO है इनकी हिमानशो मोदों उनने बताया है जो इनका 6500 क्रोर का डेट है अगर आप इसमें इन्वेस्टिड आपको बता होगे इसमें डेट का काफी अच्छा गासा आप निकल के आता है और इसके बड़े से काफी इनको परिशानी भी हो रही थी बड़ अब जो CFO है उनका कहना है कि यह परिशानी अब यह दूर होने वाली है लगबुक होई चुकी है ऐसा इनका कहना है वो क्यों कहना है इनका डेटेल में ने बताय है यहाँ पर सबसे पहले तो बता दो जो इनका 3500 क्रोड का जो एक्सपोजर होगा डेट का उसके बदले वो एक्विटी दे देंगे जो SBI LAT 16 बैंक्स होंगे उनको तो यहां से इनका 3500 क्रोड का डेट यहां से ही चला जाएगा पूरा परा साफ हो जाएगा बागी जो ब सर्फ इतना ही नहीं है साल के एंट तक यह 1200 क्रोड का यहां पर राइट इशू भी होगा जो 3000 क्रोड का जो रिफाइनेंस होगा उसको पे करने के लिए यहां पर आगे चलके देख सकते हो कि नेट डेट फी कंपनी भी बन सकती है यहां पर तो यह काफी बड़ी डेवलोप नीचे ही होना चाहिए तो अभी देख सकते हो कि काफी जादा है इसके बाद यहां पर यह वन रिफिर उन से नीचे आ जाएगा डेट इसका कम हो जाएगा जो अभी इनका प्लैन है डेट रिपेरिमेंट का उसके सबसे इनका जो डेट है वो 2500 क्रोड के असपस आ जाएगा बट इनका प्लैन है कि इससे भी फर्दर डाउन करने का है यहां पर जो इनका CFO उन से फर्दर पूछा गया जो उनके non-core assets है उनको बेचने का क्या प्लैन है तो यहां पर इनने कुछ यहां पर ऐसे कुछ clarify नहीं दिया बट जरूर यह भी अपने जो यह non-core assets वहां पर उन उनका जो tenure होगा लोन का वो 20 साल से कम का ही होगा हाला कि long term का loan होगा बर 20 साल से कम का होगा तो यह काफी लंबर टाइम का होगा तो इसमें कोई heavy pressure नहीं पड़ेगा और अगमने ने बता है इनका कोई केपेक्स का प्लैन नहीं है तो जादा इनको cash की जरूर नहीं यहां पर निकल के आ रहे हैं और यहां पर इसके results भी आया थे result भी काफी अच्छे निकल के आया थे हाला कि वह one time यहां पर gain था इनको इसके वज़े से 2433 क्रोर का यहां पर इनको profit होगा था है इस quarter में हाला कि आगे चलके इनके operating profit है वह बढ़ने की उमीद है यहां से ऐसा कंपणी ने बोला है और जो उनका CFO उनने ये भी साथ में बताया है कि जो दो credit rating agency इनके rating भी सुधार दिया है यहां पर improve कर दिया है यहां पर जो refinancing के बात है तो यह काफी एक अच्छी चीज है कि जो credit rating agency है वो भी यहां पर थोड़ थोड़ यहां पर bullish होते जा रही है तो चैनल को बेना सब्सक्राइब करें बिल्कुल मत चाहिए